Namaskar Dosto, Banking Kissa के एक और नया एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज का जो किस्सा है वो हमें भेजा है सागर ने। उनके साथ kotak Mahindra Bank में एक किस्सा हुआ था। Kotak Mahindra Bank के एक एम्प्लॉय ने उनको कॉल करके क्रेडिट कार्ड दिलवाने के नाम पर उनके अकाउंट से एक accidental insurance coverage चालू कर दिया था। तो चलिए पहले जानते हैं इसके बारे में डिटेल में, और फिर मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा कि इस किस्सा से हम लोग क्या-क्या सीख सकते हैं। टाइम था march 2020। सागर जी को एक kotak Mahindra Bank के एग्जीक्यूटिव से कॉल आता है। वो एग्जीक्यूटिव सागर जी को बताता है कि उनके अकाउंट पर एक क्रेडिट कार्ड का ऑफर है। क्रेडिट कार्ड उनको लाइफ टाइम फ्री मिलेगा और क्रेडिट कार्ड के कोई भी ज्वाइनिंग चार्जेस भी उनको नहीं लगेगा और उस कार्ड पर उनको एक accidental insurance coverage भी मिलेगा। क्रेडिट कार्ड का नाम था कैशबैक क्रेडिट कार्ड और उस कार्ड को यूज करके आप कहीं पर भी स्पेंड करोगे आपको 5% का कैशबैक मिलेगा। ऐसा ही एग्जीक्यूटिव ने सागर जी को बताया था और सागर जी देखा कि क्रेडिट कार्ड अगर 5% कैशबैक मिलेगा मतलब बहुत ही अच्छा कार्ड है और कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा तो लेना सही रहेगा। उन्होंने वो इंस्टेंटली उनको हाँ कह दिया और जो एग्जीक्यूटिव था वो क्या किया, सागर जी को कुछ डिटेल्स पूछे। उनको डिटेल्स चाहिए था क्योंकि कार्ड के लिए अप्लाई करना था। तो तब सागर जी ने जो एम्प्लॉय उनको कॉल किया था उनके साथ पर्सनल डिटेल्स शेयर किया, उनके साथ उनके फिनेंशियल डिटेल्स भी शेयर किया और जो एम्प्लॉय था उन वो सागर जी को बताया कि आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन पर्पस के लिए वो आपको शेयर करना होगा। तो सागर जी ने सोचा कि हो सकता है कि वेरिफिकेशन के लिए ये हो सकता है कि ओटीपी वेरीफाई करने के लिए देना पड़ेगा। तो उन्होंने क्या किया, ओटीपी वो एम्प्लॉय के साथ शेयर कर दिया। उसके बाद प्रोसेस कंप्लीट हो गया, एम्प्लॉय ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। उसके बाद सागर जी जब उनके अकाउंट को चेक किया तो उन्होंने देखा कि उनके अकाउंट से 2400 रुपीस गायब हो चुका था। तो उन्होंने नंबर चेक किया जिस नंबर से कॉल उनका आया था, तो उन्होंने देखा कि वो एक नंबर मोबाइल नंबर था, मतलब नॉर्मल मोबाइल नंबर, कोई भी ऑफिशियल नंबर वो नहीं था। तो उन्होंने कॉल बैक किया उस नंबर पर, उनको कोई भी आंसर नहीं मिला। दो तीन बार उन्होंने ट्राई किया, कोई भी आंसर नहीं मिला और कॉल का आंसर ना मिलने से सागर जी Kotak Mahindra Bank के वेबसाइट विजिट किया और वहां पर चेक किया, क्रेडिट कार्ड जो सेक्शन था उसको चेक किया। उन्होंने देखा कि कैशबैक क्रेडिट कार्ड नाम का कोई भी credit card Kotak Mahindra Bank के पास नहीं है। उन्होंने फिर Kotak Mahindra Bank के जो कस्टमर केयर नंबर था वहां पर कॉल किया। वहां पर कॉल करके उनको पता चला कि उनके अकाउंट से एक इंश्योरेंस कवरेज एक्टिवेट हो चुका है, accidental insurance coverage, और उसके लिए ही 2400 रुपीज का उनको चार्जेस लगा है। तो उन्होंने सारे इंसिडेंट जो हुआ था उनके साथ शेयर किया। तो जो एजेंट था उन्होंने सागर जी को एक नंबर दिया, उनको बोला कि आप इस नंबर पे कॉल करके कंप्लेंट रजिस्टर कीजिए, आपको पैसा वापस मिल जाएगा। तो उन्होंने उस नंबर पे फ़ोन किया, पर उनको और एक नया नंबर मिला, वहाँ पर कोई भी काम नहीं हुआ। तो जो नया नंबर उनको मिला वहाँ पर उन्होंने कॉल किया, वहाँ पर कॉल करके उनका कंप्लेंट रजिस्टर हो गया और विद इन टेन डेज़ उनको टू थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का पैसा वापस मिल गया। पर उन्होंने उसके बाद सोचा कि उनको कंप्लेन करना चाहिए, जिन्होंने ऐसा किया था उसके अगेंस्ट उनको कंप्लेन करना चाहिए। तो उन्होंने kotak Mahindra Bank के क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट को कॉल लगाया और उनको बोला कि उनके साथ ऐसा हुआ है। क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट से सागर जी को पता चला कि जो एम्प्लॉय ने उनके साथ ऐसा किया था उसका कोई भी डिटेल उनके पास नहीं है, तो उनके अगेंस्ट कोई भी कंप्लेन वो लोग नहीं ले सकते। और सागर जी का जो नंबर था वो डीएनडी में वो लोग ऐड कर दिया, मतलब सागर जी को फ्यूचर में कोई भी ऐसा कॉल नहीं आएगा। पर मुझे लगता है कि जो क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट है टोटली इसके साथ लिंक्ड है, मतलब वो सभी ऐसा करते हैं, इसलिए ही सागर जी को वो डिटेल नहीं बताया। मेरे ख्याल से जब भी कोई एम्प्लॉई एक इंश्योरेंस कवरेज एक्टिवेट करता है तो उनका जो कोड होता है, एम्प्लॉयमेंट कोड, वो वहाँ पर लिखा होता है। तो कोई भी अगर कोई भी बैंक एग्जीक्यूटिव अगर चाहे तो वो ट्रैक कर सकता है कि किसने ऐसा किया था। पर इस केस में भी उन वो जो Kotak Mahindra Bank के जो एम्प्लॉइज, मतलब जो एजेंट थे, कस्टमर केयर के जो एजेंट थे, उन्होंने मना कर दिया। मुझे लगता है कि पूरा टीम ही ऐसा फ्रॉड करते हैं। तो ये था पूरा किस्सा। अब हम देखते हैं इस किस्सा से हम लोग क्या-क्या सीख सकते हैं। नंबर वन, अगर कोई बैंक एम्प्लॉय आपको पर्सनल नंबर से कॉल करके आपको पर्सनल या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन पूछता है तो आप बिल्कुल मना कीजिए। आप उनको बोलिए कि आपके वर्क नंबर से आप मुझे कॉल कीजिए, क्योंकि बैंक का जो नंबर होता है वो रिकॉर्डेड लाइन में होता है, मतलब आपके साथ एग्जीक्यूटिव का जो भी बात होगा वो रिकॉर्डेड होगा, तो इसमें फ्रॉड होने का चांसेस लगभग ना के बराबर होगा। नंबर टू, आपको कभी भी bank employee के साथ वेरिफिकेशन पर्पस के लिए ओटीपी शेयर नहीं करना है। कभी भी आपको bank employee ओटीपी नहीं मांगेगा। ओटीपी सिर्फ आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट होने के लिए लगते हैं, तो ओटीपी आप कभी भी शेयर मत कीजिए। नंबर थ्री, अगर कोई bank employee आपको कॉल करके या फिर बैंक में आपको कोई भी स्कीम या फिर कोई भी कार्ड या फिर कोई भी प्रोडक्ट के बारे में आपको बताता है और आपको खरीदने के लिए कहता है, तो आप इंस्टेंटली हाँ मत कीजिए। आपको पहले आपका खुद का रिसर्च करके देखना होगा कि वो प्रोडक्ट सच में है या नहीं, और वो जो एम्प्लॉय ने आपको बताया था वो सही है या नहीं। आप पहले वेरीफाई कीजिए, उसके बाद आप डिसीजन लीजिए, क्योंकि bank employee जो भी आपको बताएगा 90% केस में वो झूठी होता है। तो दोस्तों ये था आज का BankingKissa.
अगर आपके साथ भी ऐसा कोई किस्सा हुआ है और आप शेयर करना चाहते हो तो स्क्रीन पर आपको एक ईमेल आईडी दिखेगा, वहां पर आपके किस्सा आप डिटेल में मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर आपके पास कोई भी स्क्रीनशॉट में प्रूफ है तो वो भी आप मेरे साथ शेयर कीजिए, मैं कोशिश करूंगा उसके ऊपर एक वीडियो बनाने का। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।